How to fix OnePlus Nord CE automatically WiFi turning on problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों, अगर आपके मोबाइल पे आपके जो वाईफाई है वो ऑटोमेटिकली ऑन हो रहा है तो आप कैसे इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं, आज के इस वीडियो पर मैं आपको यही सेटिंग सॉल्यूशन बताने वाला हूँ। ठीक है, यहाँ पे दोस्तों आपके जो वन प्लस के डिवाइस है उसमें एक सेटिंग रहते हैं जिसके वजह से ये हमें प्रॉब्लम आते हैं। ठीक है, तो पहले तो मैं आपको वो सेटिंग बताऊंगा कि कौन सा सेटिंग है, किस वजह से आपको प्रॉब्लम आ रहा है, आपका सॉल्यूशन हो जाएगा। साथ ही साथ मैं आपको कुछ एक्स्ट्रा सॉल्यूशन भी दूंगा जिसको आपको मदद मिल सके। ठीक है, तो बस दोस्तों वीडियो के साथ अंत तक बने रहिए। साथ ही साथ अगर अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें, और अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों जो आपको प्रॉब्लम आ रहा है उसके एक ही रीज़न हो सकते हैं। सेटिंग पर जाइए, वाईफाई नेटवर्क, वाईफाई को ऑन कीजिए, वाईफाई प्रेफरेंस, प्रेफरेंस पर जाइए, ये सेटिंग को बंद कर दीजिए। ठीक है, तो ये सेटिंग जो है दोस्तों आपका ऑन रहेगा तो आपके वाईफाई ऑटोमेटिक ऑन होते रहेगा। तो आपको ये सेटिंग बेसिकली बंद कर देना है। ठीक है, तो ये सेटिंग को बंद कर देना है, WiFi turn on WiFi automatically. ठीक है, तो इस सेटिंग को आपको बंद कर देना है। इससे क्या होगा, आपका वाईफाई ऑटोमेटिक टर्निंग ऑन नहीं होगा और आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, तो सबसे पहले ये आप ट्राई करके देखिए। अगर इससे प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा है तो मोबाइल को सेफ मोड पे रिबूट कर दीजिए। उसके लिए आपको क्या करना है, पावर बटन को प्रेस करके रखना है, ये ऑप्शन मिलेगा। पावर ऑफ के बटन पे आपको क्लिक कर देना है दो सेकेंड के लिए। ठीक है, दबा के रखना है, ओके कर देना है यहाँ पे स्क्रीन पे, और आपके मोबाइल सेफ मोड पे रिबूट हो जाएगा। ठीक है, तो नेक्स्ट पे दोस्तों आपको क्या करना है, सेटिंग पर जाना है, स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पे आपको मिलेगा system reset option, reset WiFi mobile and Bluetooth. यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा वाईफाई मोबाइल डेटा ब्लूटूथ। तो यहाँ से रीसेट सेटिंग पर क्लिक करें, मोबाइल पासवर्ड देके आपको रीसेट कर देना है अपना मोबाइल नेटवर्क सेटिंग। इसके बाद दोस्तों आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। साथ ही साथ दोस्तों अगर आपका मोबाइल सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं है तो सिस्टम पर जाइए, सिस्टम अपडेट पर क्लिक कीजिए और सॉफ्टवेयर को अपडेट कीजिए। ठीक है, तो अगर आपका वाईफाई ऑटोमेटिक ऑन होते तो आप इस सॉल्यूशन को फॉलो अप कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.